नमस्कार सातियों, दिल्ली का चुनाव इस बार काफी ही रोचक हो गया है जब से कनहिया कुमार ने इंट्री मारी है दिल्ली के चुनाव में और कॉंग्रेस ने जब से उमिद्वार बनाया है उसके बाद से ही सरगर्मी तेज हो गई है और दिल्ली की जनता इस बार किसको चुंती है ये बड़ा सवाल हो गया है हर तरफ ये चर्चा का विशा है कि क्या मनोज तिवारी इस बार पुर्वी दिली से हैट्रिक लगा पाएंगे या उनकी पारी यहीं समाप्त हो जाएगी कनहिया कुमार के बारे में आपको पता ही है कि जी एन्यू के वो लीडर रहे हैं और पिछले चुनाओ में उन्होंने बिहार के बेगुसराय से फाइट किया था प्रंतु बिहार के बेगुसराय में उनको करारी हार का सामना करना पड़ा था और गिर्राज सिंग वहाँ से चुनाव जीते थे दिली में कॉंग्रेस को जब उमिदवार नहीं मिले तो इन्होंने फिर से एक बार बिहार की तरफ रुख किया और बिहार से कनहिया कुमार को लड़ाने का फैसला किया और वो भी मनोस्तिवारी के सामने लेकिन इन्होंने इसलिए कॉंग्रेस ने ऐसा किया क्योंकि कनहिया कुमारी विहार के पुर्वांचर से आते हैं और मनोज तिवारी भाजपा के सामसद हैं तो भाजपा को चिनवती देने के लिए कॉंग्रेस ने ये नया चाल चला लेकिन क्या ये चाल सफल होगा और मनोज तिवारी ने जो पिछले 10 साल में अपने सुनसद्य छेतर में काम किया है उसको लेकर कि जनता क्या सोचती है जनता क्या इनाम दोगी ये बड़ा सवाल खड़ा किया गया है लेकिन जो अभी तक का जो एक्वेशन बन रहा है और अभी तक कि जो चर्चा है उसमें ये दिखाया जा रहा है मनोज तिवारी इस चुनाओं के एक तरफा जीत रहे है और कनहिया कुमार का नामों निशान नहीं है किसी भी जिगा फाइट में यहां तक कि उनकी सभाओं में भीर तक नहीं हो रही है जब कि दूसरी तरफ मनोज तिवारी लगाता है